नमस्कार, इंस्पिरेशनल गुरूज यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे हरियाना में 1983 PTI की भरती रद होने के बाद उनको जोब से निकालने के बाद कुछ ऐसी जोब्स और हैं जिन पर खत्रे के बादल मंड़ा रही है तो कौन सी है वो जोब इस वीडियो में डीटेल से चर्चा करेंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन प्रेस करें उन वीडियो को शेयर कर दें दोस्तो शुरू करते हैं सबसे पहले जो आपके फिल्ड कलर्क है उनकी नोकरी अब खत्रे में पढ़ चुकी है SETC टेस्ट एक साल में करना होगा पास प्रोबेशन पीरियोड बढ़ा जिहां अब हम इसमें चर्चा करेंगे कि कौन फिल्ड कलर्क है और क्यों की नोकरी जो है खत्रे में पढ़ी है ये SETC टेस्ट क्या है और प्रोबेशन पीरियोड कैसे बढ़ा तो दोस्तो हर्याना के सिंचाई एम डेल संसादन विभाग के दर्जनों फिल्ड कलर SETC यानि कि State Eligibility Test in Computer Appreciation and Application आप इसके बारे में जानते होंगे टेस्ट दो साल के प्रोबेशन पीरियोड में पास नहीं कर पाए ये SETC एक Computer Proficiency Test होता है जिसमें भिर्थियों को अंग्रेजी के 30 सबद प्रती मिनट वे हिंदी के 25 सबद प्रती मिनट की स्पीड से टाइप करने जरूरी है ऐसा ने करपने पर टेस्ट में फेल कर दिया जाता है सिंचाई विभाग के इंजिनियर इंचीफ के पत्र अनुसार अनेक ऐसे कलर्क हैं जिनका दो साल का प्रोबेशन पीरियोड पुरा हो चुका है लेकिन वो टेस्ट को पास नहीं कर पाए है तो इसी वज़े से ये मुख्य कारण निकल के आ रहा है कि अब सरकार के पास या डिपार्टमेंट के पास एक सिर्फ उनको एक्स्टेंशन देने का ही दास्ता बचता है जो कि उनको एक साल की अवधी का एक्स्टेंशन मिला है तो increment तो दे अवदी में लग जाएगी मगर area नहीं मिलेगा और इनका increment भी रोक लिया गया है तो अब ये बड़ी समश्या आन खड़ी हुई है जिन अभ्यर्थियों ने जिन जो लगे वे भ्यर्थियों से ये SETC exam जो है पास नहीं हो पा रहा है तो बड़ी update आप ये देख रहे थे inspirational गुरूजी यूटूब चैनल पर उमीद करते हैं कि ये अभ्यर्थी जल्द ही इस exam को पास करेंगे और अपना जो due उनके रहते हैं जो चीज़ें रहती है वो उनको समय से पालेंगे अब देख रहे थे inspirational गुरूजी यूटूब चैनल अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बेल आइकन प्रेक्स करना वीडियो को लाइक को शेर करना ना भूलें अब आपके होस्ट को इजाज़ों दीजिए किसे ची खबर के साथ फिर हाजिर होंगे तब तक नमस्कार